नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल N.P group में। तो देखिए दोस्तों, जेवर एयरपोर्ट की बहुत ही अच्छी जानकारी आई है दोस्तों, बहुत ही अच्छी खबर मिली है। तो इस जानकारी को मैं बता दूं आपको दोस्तों, इसमें किसानों के जो जन सुनवाई होगी दोस्तों, इसमें आपत्ति और सुझाव दर्ज कराए जाएंगे। इसमें तो जगह जगह कैंप लगाए जा रहे हैं कुछ गांव में। तो दोस्तों इस वीडियो को आप शुरू से एंड तक देखिए और ये बहुत ही अच्छी जानकारी है, मैं इसको आपके पास तक शेयर कर रहा हूँ। तो देखिए, चलिए बात करते हैं कि क्या जानकारी है जेवर एयरपोर्ट के और किसान भाइयों के ऊपर। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, जेवर एयरपोर्ट किसानों के पुनर्वास पर आज से जन सुनवाई। देखिए कितनी अच्छी जानकारी है, जेवर एयरपोर्ट में किसानों के पुनर्वास पर आज जन सुनवाई होगी और इसमें आपत्ति और सुझाव दर्ज कराए जा सकते हैं। तो देखिए बने रहिए हमारे साथ, देखिए पूरी जानकारी क्या है। NVT news, greater Noida. Jewar airport के लिए हुए जमीन अधिग्रहण से प्रभावित किसानों के पुनर्वास के लिए जिला प्रशासन बुधवार से गांव में कैंप लगाकर जन सुनवाई करेगा। इस दौरान किसान अपनी आपत्ति और सुझाव दर्ज करा सकते हैं। जेवर एयरपोर्ट के लिए पहले चरण में छह गांव के किसानों की तेरह सौ चौंतीस हेक्टेयर जमीन अधिग्रहण करने की कार्रवाई चल रही है। इनमें कुछ किसानों के परिवारों को दूसरी जगह शिफ्ट किया जा रहा है। इसके लिए जिला प्रशासन बुधवार से जनसुनवाई करेगा। एडीएम लैंड बलराम सिंह ने बताया कि बुधवार को किशोरपुर के प्राथमिक विद्यालय में सुबह दस बजे से कैंप लगेगा। रनहरा में बुधवार को ही दोपहर दो बजे से आदर्श इंटर कॉलेज में कैंप लगेगा। सत्ताईस दिसंबर को पारोही और बनवारीबास के प्राथमिक विद्यालय में सुबह दस बजे से कैंप लगेगा। अट्ठाईस दिसंबर को रोही में सुबह दस बजे से प्राथमिक विद्यालय और उनतीस दिसंबर को सुबह दस बजे से दयानतपुर के किसानों की सर्वहितकारी इंटर कॉलेज दयानतपुर में कैंप लगाकर जन सुनवाई की जाएगी। इस दौरान जमीन अधिग्रहण से प्रभावित किसान आपत्ति और सुझाव दर्ज करा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी जानकारी है, इसमें आपको पता चल जाएगा कि जो छह गांव हैं किसानों की, उसमें जगह जगह कैंप लगाए जा रहे हैं और उसमें किसानों की जन सुनवाई होगी। और देखिए इसमें तारीख भी दे रखी है, कौन कौन सी तारीख में कितने बजे कौन से विद्यालय में कहाँ कहाँ पर कैंप लगेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद दोस्तों।